हाय स्टूडेंट्स, आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है cube and cube roots. ठीक, इससे पहले हमने स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट्स के बारे में पढ़ा था। ठीक, सिमिलर सेम उसी टाइप का है, उसी टाइप का ये भी चैप्टर में जो प्रॉपर्टी उसमें पढ़ी थी कुछ प्रॉपर्टी इसमें भी पढ़नी है। जैसे जैसे मतलब जैसे कैलकुलेटिव क्वेश्चन उसमें भी बनते थे इसमें भी बनेंगे। ठीक, अच्छा, तो सबसे पहले हम cube की बात करते हैं। Cube होता क्या है, ठीक है, अच्छा मतलब क्या है, अपने को इस चैप्टर में पढ़ना है क्या एक्चुअल में, cube क्या, कैसे cube निकालते हैं, क्या नहीं होता, cube roots क्या होता है, इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, कैसे निकालते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में अपने को डिस्कशन करना है। ठीक है, ओके, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे cube के बारे में, किसी नंबर का cube कैसे निकालें। ठीक, मान लो कि अपने पास कोई नंबर है, उस नंबर को उसी से थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर दिया जाए, जो रिजल्टेंट नंबर आएगा वो होगा उस नंबर का cube. ठीक है, तो लिखेंगे any number, any number multiply multiply itself three times, three times, any numbers multiply itself three times, so then resultant resulting numbers is cube of this number, cube of and uh, cube of numbers। जो numbers हैं उस नंबर का वो क्या होगा, cube. ध्यान से सुनना, जैसे मान लो अपने पास कोई नंबर है y, ठीक है, इसका अपने को cube कैलकुलेट करना है कि y का cube क्या होगा। तो y को अगर इसी y को इसी से खुद से ही अगर थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो जो रिजल्टेंट जो नंबर आएगा वो अपने पास होगा उस नंबर का cube. ठीक, जैसे y है तो y को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर दिया, y into y into y, ठीक है, तो ये हो जाएगा y को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किया हमने, पावर के बारे में लास्ट जो चैप्टर था उसमें पढ़ा भी था, वन प्लस वन प्लस वन तीनों ऐड हो जाएगी, तो ये हो जाएगा y one plus one plus one, यानी कि y की पावर थ्री। ठीक, इसको ही बोलते हैं cube, इसको पढ़ेंगे हम y cube. ठीक, यानी कि किसी नंबर की अगर पावर थ्री हो जाए, ठीक है, या इसकी डिग्री थ्री हो जाए या इसको एक्सपोनेंट थ्री हो जाए तो उसको हम cube पढ़ते हैं। ठीक है, y cube. ठीक है, नोट करेंगे यहाँ तक, आगे बढ़े। ओके, ये है, जैसे कुछ एग्जांपल लेके देखते हैं।
ऐसे अपने पास है कोई नंबर है टू, ठीक है, इसका Cube बताना है कि इसका Cube क्या होगा। टू का Cube की बात करें हम तो Cube का मतलब है कि थ्री टू को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना खुद सही है। जैसे Cube की बात करेंगे तो two into two into two, correct, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं टू की power three, one two three, three time multiply कर दे, यानी कि किसी numbers की पावर अगर हम थ्री लगा दें तो वो उसका Cube हो जाता है। तो ये कितना हो जाएगा, three three into eight, correct है। ओके, कुछ और एग्जांपल लेते हैं। मान लो अपने पास है फाइव, इसका Cube कैलकुलेट करना है तो कितना हो जाएगा, फाइव की पावर थ्री, ठीक, फाइव की पावर थ्री यानी कि फाइव Cube. ओके, तो ये हो जाएगा फाइव को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किया है, फाइव फाइव फाइव, ठीक है, तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। तो final answer is one twenty five, correct, note करें। कुछ और एग्जांपल लेते हैं। जैसे मान लो अपने पास है वन बाई टू, वन का Cube ले लो, वन है, इसका अपने को Cube कैलकुलेट करना है, तो वन का Cube कितना होगा, वन की पावर थ्री यानी कि one into one into one कितना आ जाएगा, वन आएगा, ठीक, यानी कि वन का Cube वन ही आता है, ठीक। कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे वन बाई टू का Cube कैलकुलेट करना है, इसका Cube, Cube का मतलब हो गया कि वन बाई टू की पावर कितनी हो जाएगी, थ्री, ठीक, ओके, तो हम ये लिखेंगे वन बाई टू को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई क्या होगा, यह हम जानते हैं, ऊपर वाले को ऊपर वाले मल्टीप्लाई, नीचे वाले को नीचे, ठीक, तो one into one into one कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, two into two into two eight, तो वन बाई टू का Cube कितना आ जाएगा, वन बाई एट, ठीक, ओके। अगर मान लो कोई नंबर है तो नंबर का तो सिंपली वे में इस तरीके से हम कर सकते हैं, कोई रेशनल नंबर गिवन है तो रेशनल नंबर का भी हम इस तरीके से कर सकते हैं, उसी नंबर को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर दो, ऊपर वाले को आपस में मल्टीप्लाई कर दो, नीचे वाले को मल्टीप्लाई कर दो, जो रिजल्ट है नंबर आएगा वो उसका क्या होगा, Cube हो जाएगा, ठीक। अच्छा, मान लो कि डेसिमल में है तो उनका Cube कैसे करते हैं, अब डेसिमल की बात करते थे, ये नोट कर दिया होगा।
Example number five, zero point three का अपने को Cube कैलकुलेट करना है कि इसका Cube क्या होगा ये बताएं। Cube का मीनिंग हो गया कि इसी numbers को थ्री टाइम्स यानी कि जीरो पॉइंट थ्री की पावर थ्री लिख दिया हमने। ओके, इसका मीनिंग ये लिखा है जीरो पॉइंट थ्री को हम लिख सकते हैं थ्री अपॉइंट टेन की पावर थ्री, करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। ओके, अब three point ten and one by two तो सिमिलर सेम क्वेश्चन हो गया, सेम टाइप से सॉल्व कर लेंगे। इसको कितने थ्री टाइम्स लिखेंगे, थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर देंगे, तो थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करने का मीनिंग हो गया one two and three. Okay, three into three into three, three times upon ten into ten into ten, correct है। Okay, three into three into three twenty seven upon thousand, तो ये कितना हो जाएगा zero point zero two seven, correct. तो इस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है, नोट करेंगे। ओके, फिर एक और क्वेश्चन का करते हैं। मान लो अपने पास कोई नंबर दे रखा है जीरो पॉइंट जीरो वन का Cube कैलकुलेट करना है, ठीक। तो जीरो पॉइंट जीरो वन का अगर Cube कैलकुलेट करना है तो कैसे करेंगे, जीरो पॉइंट जीरो वन का Cube कैलकुलेट करना है, इसका मीनिंग ये हो गया कि जीरो पॉइंट जीरो वन की Cube का मीनिंग ये हो गया कि इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन हंड्रेड का Cube कैलकुलेट करना है, इसको थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, ठीक। तो ये आ जाएगा ऊपर तो one into one into one upon में हंड्रेड इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ठीक। ऊपर तो वन हो जाएगा, नीचे हो जाएगा one zero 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 and zero, तो ऊपर कितना आएगा zero point zero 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 and one, ठीक। तो जीरो पॉइंट वन का जो Cube आएगा वो आएगा zero point zero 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 five time zero and one, ठीक। तो ये इसका क्या आएगा, Cube आएगा। तो Cube कैलकुलेट करने का मीनिंग ये हुआ कि उसी नंबर को उसी से थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो जो रिजल्टेंट नंबर आएगा, जो रिजल्ट आएगा वो उस नंबर का Cube होगा, ठीक। क्लियर है, एग्जाम्पल समझ में आ गए होंगे, ठीक है, जल्दी से नोट करें। ओके, अगली हेडिंग डालेंगे perfect cube.
perfect cube. जैसे हमने परफेक्ट स्क्वायर की बात की थी, इसी तरीके से perfect cube को भी देखेंगे। perfect cube का मीनिंग होता है कि मान लो कोई नंबर है m, ठीक, ओके, इसको मैं अगर m into m into m यानी कि तीन एक नंबर से मल्टीप्लाई करके मैं लिख सकता हूँ, तो मैं वो कहूँगा कि n is perfect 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 cube of perfect cube of of n, ठीक। यानी कि किसी नंबर को अगर मैं किसी और नंबर के थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई में अगर मैं लिख पाऊँ, यानी कि थ्री का एक पेयर बना पाऊँ, ठीक, थ्री सेट का एक पेयर बना पाऊँ, तो मैं कहूँगा कि वो जो नंबर है उस नंबर का perfect cube होगा। एग्जाम्पल के लिए देखा बेटा, हमने अभी एग्जाम्पल के लिए एक बात की थी कि अगर मैं कहूँ कि मेरे पास एक एट कोई नंबर है, ठीक, eight is the n any number, ठीक, ओके, किसी भी नेचुरल नंबर की बात करें, ओके, तो इसको मैं लिख सकता हूँ two into two into two, देखो लिख सकते हैं two into two into two, ठीक। तो जो एट होगा वो टू का perfect cube cube होगा, तो eight is perfect cube cube of two, correct है। यानी कि n है वो m का perfect cube होगा। यहाँ पे n की वैल्यू एट और m की वैल्यू टू आ गई, तो एट है वो टू का perfect cube है। तो perfect cube आइडेंटिफाई करने के लिए हम क्या करेंगे कि उस numbers को बहुत ब्रेक कर लेंगे, छोटे छोटे पार्ट में ब्रेक करने के बाद में हम पेयर बना देंगे कितने पार्ट में। अगर थ्री का अगर एक सेट बन रहा है, इसको इस तरह के सेट में डिवाइड कर देंगे। अगर थ्री का एक सेट बन रहा है, ठीक है, थ्री थ्री डिजिट के या numbers का अगर सेट बन रहे हैं तो, तो हम बोलेंगे कि हाँ वो perfect cube हैं, अगर नहीं बन रहे हैं तो नहीं होगा। जैसे एक और एग्जांपल के लिए मैं बताऊं तो मान लो कि अपने पास कोई नंबर है ट्वेंटी सेवन, सिक्सटी फोर ले लेते हैं, ठीक, ओके, तो सिक्सटी फोर को हम लिख सकते हैं कितने पार्ट में ब्रेक कर सकते हैं, देखिए टू से क्या थर्टी टू आ गया, फिर टू से क्या सिक्सटीन, टू से एट, टू से फोर, फिर टू से क्या टू, टू से क्या वन, करेक्ट है, ओके। यानी कि सिक्सटी फोर को हम लिख सकते हैं two into two into two into two into two, ठीक, six time one two three four five six, one two three four five six, ठीक। तो इसमें थ्री थ्री के सेट देख लिया, एक सेट एंड दूसरा सेट। इसका मीनिंग क्या हो गया कि ये जो सिक्सटी फोर है, sixty four is perfect cube of two into two. यहाँ से कितने का सेट आ गया, एक टू इंटू टू का क्यूब है, टू थ्री टाइम्स इंटू थ्री है, यानी कि फोर क्यूब। तो perfect cube of four, correct है। एक यहाँ से आ गया टू और एक इस सेट में से, तो टू इंटू टू कितना हो गया, फोर हो गया। तो sixty four is the perfect cube of four, समझ गए, कर लोगे। तो sixty four is the perfect cube of number four, four का सिक्सटी फोर perfect cube है, ठीक, लिखे। तो इस तरीके से हमें आइडेंटिफाई करना होता है कि कोई नंबर किसी नंबर का perfect cube है कि नहीं। कुछ और एग्जांपल लेते हैं, ये सब तो नोट कर दिया होगा। मान लो अपने पास कोई नंबर है 81, करेक्ट, ओके। तो 81 को हम ब्रेक करेंगे, टू से नहीं करेंगे होगा, थ्री से डिवाइड होगा, कितने टाइम्स, 27 टाइम्स, फिर थ्री से होगा नाइन टाइम्स, फिर थ्री से होगा थ्री टाइम्स, थ्री से होगा वन टाइम्स, ठीक। यानी कि 81 को हम लिख सकते हैं three into three into three into three, correct है, ओके। तो 81 को three into three into three कितने टाइम्स, फोर टाइम्स लिखा, तो यहाँ से थ्री का एक पेयर बन गया, ओके, बट एक थ्री ऐसे ही रह गया, तो इसका कोई सेट नहीं है। तो थ्री का एक सेट तो बन गया, थ्री का थ्री का एक सेट बन गया, three into three into three, okay, but एक और थ्री रह रहा है, उसके साथ कोई और एलिमेंट्स है नहीं, और होने चाहिए सेट बनने के लिए, तीन का सेट बनने के लिए थ्री डिजिट होने चाहिए, three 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 times होना चाहिए था, बट ये तो सिंगल टाइम है। तो इसका मीनिंग हम ये कहेंगे कि ये जो नंबर है ये 84 किसी भी नंबर का परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा, perfect cube नहीं होगा। तो 81, sorry 81 is not a perfect cube of any number, any number, any natural number.
natural number. ठीक, तो इस तरीके से ये किसी भी नेचुरल नंबर का perfect cube नहीं है, समझ गए। ओके, नोट करें। कुछ और एग्जांपल देख लेते हैं फिर इसी टाइप के, लाइक 84, 64, 128, 32 ले लेते हैं। ठीक, अपने को आइडेंटिफाई करना है कि 32 किसी नेचुरल नंबर का perfect cube है कि नहीं। ठीक है, तो 32 को ब्रेक करेंगे, 16 2 times 8 2 times 4 2 times 2 2 times 1, correct है। ओके, तो 32 को लिखेंगे 2 into 2 into 2 into 2 into 2, 5 times. Okay, हम बात कर रहे हैं 3 एलिमेंट्स के सेट की, तो एक सेट तो ये बन गया, दूसरा सेट ये 2 का ही है, एक और एलिमेंट 2 होना चाहिए तो, तो ये नहीं बन रहा। इसका मीनिंग ये क्या कि 32 is not a perfect, perfect cube of any number. ठीक, तो 32 is not a perfect cube of any numbers, correct, of any natural numbers. Natural number cube लिखना, नेचुरल नंबर से समझते होंगे, बताया था पहले ही चैप्टर में। ठीक है, नोट करें, क्वेश्चन लिखेंगे कुछ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, question says which of the following numbers are perfect cube. ये कुछ numbers दे रखे हैं, ये अपने को बताना है इन दोनों में से कौन सा perfect cube है, अगर है तो किस नंबर का वो perfect cube है। ठीक, ओके, तो फर्स्ट 108, ओके 108 को ब्रेक करेंगे, 2 से 5 4, 2 से 27 टाइम्स, ओके 3 से होगा 9 टाइम्स, 3 से होगा 3 टाइम्स, 3 से होगा 1 टाइम्स।
ओके करेक्ट है, यानी कि 108 को हम लिख सकते हैं two into two into three into three into three. Okay, यहाँ पे थ्री के सेट डिसाइड करेंगे तो देखो थ्री नंबर्स का एक सेट तो ये मिल गया, करेक्ट है। अच्छा टू की बात करते हैं तो टू में कितने एलिमेंट्स है, टू टू के तो टू ही एलिमेंट्स है, थ्री की थ्री सेट के लिए थ्री एलिमेंट्स होने चाहिए, यानी कि थ्री नंबर्स होने चाहिए थे, two into two into two. तो ये तो थ्री का सेट नहीं बना रहा, ठीक। इसका मीनिंग है कि एक सेट तो बन रहा बट दूसरा सेट नहीं बन रहा, इसलिए हम क्या बोलेंगे कि 108 is not a perfect cube of any number, of any natural number, any natural numbers. समझ में आ ही गया होगा किस तरीके से आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है। ओके, सिमिलर इसको भी चेक कर लेंगे। सेकंड है 1728, टू से, ओके एट सिक्स फोर, टू से फोर थ्री टू, फिर टू से डिवाइड होगा फोर वन सिक्स, फिर टू से डिवाइड होगा वन जीरो एट, ठीक, फिर टू से डिवाइड होगा, कितनी टाइम्स डिवाइड होगा, ये हो जाएगा वो फिफ्टी फोर, फिर टू से डिवाइड होगा ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री से डिवाइड होगा नाइन टाइम्स, फिर थ्री से डिवाइड होगा थ्री टाइम्स, फिर थ्री से डिवाइड होगा वन टाइम्स। ओके, ये एग्जाम्पल नोट किया होगा, ये क्वेश्चन कर लिया होगा। ओके, तो हम नंबर्स को लिख सकते हैं टू टू कितने टाइम्स हैं, one two three four five six times, तो two into two into two into two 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 कितनी six time, one two three four five six time, and three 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 times है। ओके करेक्ट। ओके, तो ये एक थ्री का एलिमेंट्स का एक सेट बन गया, ये थ्री टू टू नंबर का एक सेट बन गया, ये भी three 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 numbers का एक सेट बन गया। तो यहाँ पे कितने, ये भी सेट कंप्लीट है, ये भी कंप्लीट है, ये भी कंप्लीट है। तो ये जो होगा वो होगा टू का cube इंटू टू का cube इंटू थ्री का cube, ओके, तो सबको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये लिखा है two into two into three का क्यूब, यानी कि एक सेट से एक नंबर लेना होता है, दूसरे सेट से भी एक नंबर ले लिया, तीसरे सेट से भी क्या ले लिया, एक एक नंबर ले लिया, ये कितना हो गया फोर इंटू ट्वेल्व। तो ये लिखा है ट्वेल्व का क्या है, perfect cube है। ठीक, थ्री थ्री के सेट बन गए। सेट बनते ही हमने डिसाइड यहीं से कर दिया था कि this number is perfect cube of twelve, ये जो है ट्वेल्व का perfect cube है। ठीक है, नोट करेंगे। तो इस तरीके से अपने को आइडेंटिफाई करना होता है। ओके, नेक्स्ट है properties of cube. Of cube. Okay, अगली हेडिंग डालेंगे properties of cubes of number. Properties of cube, किसी नंबर के क्यूब अगर कर दिया जाए तो उनके क्या क्या प्रॉपर्टी होगी, इसके बारे में अपने को डिस्कशन करना है। Okay, first property is the cube of of an even numbers is always even, यानी कि अगर किसी भी इवन नंबर का अगर हमने क्यूब कर दिया तो वो क्या आएगा, इवन नंबर ही आएगा। ठीक, तो याद रखना है the cube of of any even numbers is even. Example के लिए लिखना, एग्जाम्पल जैसे हमने बहुत सारे एग्जाम्पल किए हैं तो एग्जाम्पल लिखना इसमें। सपोज अपने पास कोई भी इवन नंबर सेलेक्ट करते हैं, जैसे टू, टू एक इवन नंबर है, इसका क्यूब की बात करेंगे, टू के क्यूब की बात करते हैं तो टू का क्यूब कितना होगा, टू की पावर थ्री, यानी कि इसको थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, टू इंटू टू कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। ओके, तो टू इवन नंबर है, एट भी इवन नंबर है, यानी कि अगर इवन नंबर का क्यूब कर दिया जाए तो हमेशा वो इवन नंबर ही आएगा। और एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक, और एग्जाम्पल देखें, एग्जाम्पल नंबर सेकेंड। ओके, जैसे कोई भी इवन नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं, सिक्स कर दें, ठीक। ओके, तो सिक्स का क्यूब की अगर बात करेंगे, एक सिक्स है कोई नंबर, तो इसके अगर क्यूब की बात करते हैं तो इसका क्यूब कितना आएगा, सिक्स ओवर थ्री, यानी कि सिक्स इंटू सिक्स इंटू सिक्स, जो कि हो जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन। तो सिक्स भी अपने पास में इवन नंबर्स है, टू हंड्रेड सिक्सटीन भी इवन नंबर्स है, तो यानी कि किसी भी इवन नंबर्स का अगर क्यूब कर दिया जाए तो वो भी इवन नंबर ही आता है। पहली प्रॉपर्टी लिखेंगे, वो एग्जाम्पल भी लिखेंगे, ठीक है। ओके, सेकंड प्रॉपर्टी पे आते हैं, प्रॉपर्टी नंबर सेकंड।
Second property is the cube of odd number is always odd. अगर हम किसी ऑड नंबर का अगर Cube करें तो वो हमेशा ऑड होगा। जैसे एग्जांपल के लिए सबसे बेस्ट एग्जांपल वन, वन का अगर हम Cube करेंगे तो कितना आएगा, वन की पावर थ्री, यानी कि one into one into one, ये आएगा वन। वन कैसा है, ऑड नंबर, रिजल्ट भी वन आया, वो भी ऑड नंबर है, ठीक है। और एग्जाम्पल देखते हैं, ऑड और नंबर ले लेते, जैसे ले लेते हैं फाइव ही ले लेते हैं, फाइव इज ऑड नंबर, इसका अगर Cube करेंगे तो ये आ जाएगा फाइव Cube, यानी कि five into five into five, ठीक, जो कि होगा one hundred twenty five. Okay, five की बात करें तो ये भी ऑड है, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव की बात करें तो ये भी ऑड है, ठीक है। और एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो अपने पास कोई भी ऑड नंबर सेलेक्ट करते हैं, थ्री कर लेते हैं और इजी, ठीक है। अगर थ्री की बात करेंगे, थ्री इज ऑड नंबर, इसका अगर Cube करेंगे तो इसका Cube कितना होगा, three cube, three into three into three twenty seven, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। थ्री ऑड नंबर है, ट्वेंटी सेवन भी क्या है, ऑड नंबर है। तो इसका मीनिंग ये हुआ कि अगर ऑड नंबर का अगर Cube करेंगे तो वो भी हमेशा ऑड नंबर ही रिजल्ट देगा, ठीक है। नोट करेंगे, एग्जाम्पल भी नोट करेंगे। ओके, प्रॉपर्टी नंबर थर्ड लिखेंगे, द Cube ऑफ, लिखेंगे the cube of negative number, लिखेंगे the cube of negative negative numbers is always negative, ठीक, यानी कि किसी भी नेगेटिव नंबर का अगर Cube करेंगे तो वो हमेशा नेगेटिव ही देगा। एग्जाम्पल देखना, अच्छा नेगेटिव नंबर इवन और कुछ भी हो सकता है, ठीक। ओके, एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लो हमने माइनस टू का Cube किया, माइनस टू है, इसके अगर Cube की बात करें तो कितना हो जाएगा, माइनस टू की पावर थ्री, यानी कि माइनस टू को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। ओके, तो देखो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, माइनस इंटू माइनस प्लस हो गया, टू इंटू टू प्लस का फोर हो गया। इसको मल्टीप्लाई करना है माइनस टू से, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, टू इंटू फोर यानी कि माइनस का एट आ जाएगा, ठीक है। ये कैसा नंबर है, नेगेटिव नंबर है।
ठीक, और तो माइनस एट भी क्या है, नेगेटिव नंबर है, यानी कि नेगेटिव नंबर का अगर Cube करेंगे तो वो भी रिजल्ट जो है, जो नंबर आएगा वो भी क्या होगा, नेगेटिव होगा। और एग्जांपल देखते हैं, जैसे अपने पास है माइनस माइनस फाइव ले लिया, इसका Cube करना है तो माइनस फाइव का Cube का मीनिंग हो गया माइनस फाइव की पावर थ्री, यानी कि minus five into minus five into minus five, ठीक, ओके, माइनस फाइव का minus five minus five minus five minus minus plus plus minus minus, तो ये आएगा माइनस ट्वेंटी फाइव यानी कि वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, ठीक, ओके, तो ये भी क्या है, नेगेटिव नंबर है और ये भी क्या है, नेगेटिव नंबर है। तो नेगेटिव numbers का Cube भी नेगेटिव नंबर ही आता है, ठीक है। थर्ड नंबर प्रॉपर्टी नोट करेंगे और ये एग्जांपल भी लिखेंगे। ओके, नोट कर दिया। अगली property number fourth, property number fourth में लिखेंगे the cube of positive number is always positive. Property number fourth, the cube of positive number is always positive, ठीक, यानी कि किसी किसी भी पॉजिटिव नंबर का अगर Cube करेंगे तो वो पॉजिटिव ही होगा, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए देखते हैं, कोई सा भी पॉजिटिव नंबर सेलेक्ट करो, इवन ऑड, कोई फर्क नहीं पड़ता। पॉजिटिव नंबर हमने सेलेक्ट कर दिया four, four is any positive number, okay. Cube करते हैं इसका Cube, तो हो जाएगा फोर Cube, यानी कि four into four into four, four into four sixty into four sixty four, ठीक। फोर भी कैसा है, पॉजिटिव नंबर है, ठीक, और सिक्सटी फोर भी कैसा, पॉजिटिव नंबर है, दोनों कैसा है, पॉजिटिव नंबर है। और एग्जांपल देखते हैं, मान लो हमने कोई पॉजिटिव नंबर सेलेक्ट कर दिया, कोई सा भी ले लेंगे, जैसे ले लो सेवन ले लेते हैं, टेन ही ले लेते हैं, टेन पॉजिटिव है, इसकी Cube की बात करते हैं तो हो जाएगा ten cube, ten into ten into ten, ठीक, तो ये हो जाएगा वन थाउजेंड। ये भी है पॉजिटिव ठीक, और ये भी है पॉजिटिव। तो आगे से ध्यान रखेंगे, पॉजिटिव नंबर का Cube पॉजिटिव आता है, नेगेटिव नंबर का Cube नेगेटिव आता है। तो अगर मान लो अपने पास नेगेटिव नंबर का अगर Cube लेना है तो आंख बंद करके पहले नेगेटिव लिख देंगे और जो नंबर रहा है उस नंबर का Cube ले लेंगे। ठीक, समझ में? नेगेटिव नंबर का कैसे लेंगे फिर बता रहा हूँ। नेगेटिव आंख बंद करके नेगेटिव बाहर लिखना है और बाकी जो नंबर है उस नंबर का Cube करना है। ठीक है, अभी एग्जाम्पल करेंगे तो और अच्छे समझ में आएगा। यहाँ तक नोट कर दिया, एग्जाम्पल भी नोट कर दिया होगा। पॉजिटिव का पॉजिटिव होता है, नेगेटिव का नेगेटिव होता है। Next, the cube of rational number a upon b denoted by a upon b का cube is equal to a cube upon b cube. ऐसा एग्जाम्पल किया, जैसे हमने एग्जाम्पल भी करके ये तो देख लिया, वन बाई टू का Cube. इवन यहाँ तक हमने तो डेसिमल का भी देख कर लिया, जीरो पॉइंट जीरो वन का कर दिया, जीरो पॉइंट थ्री का किया, जीरो पॉइंट जीरो वन का भी कर लिया। ठीक है, तो इसका प्रूफ देने की ज़रूरत ही नहीं है। याद रखना है कि अगर कोई भी रेशनल नंबर है ए अपॉन बी, ठीक है, ए अपॉन बी, अगर इसके हम Cube की बात करेंगे तो Cube का मतलब क्या है, इसी को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, तो इसको हम डिनोट किससे करते हैं, ए बाई थ्री का Cube. ठीक, और इसका मीनिंग क्या हुआ, ये लिखा है a upon b into a upon b a upon b, इन खुद को ही थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किया होगा। ओके, तो ऊपर क्या लिखा है, a into a into a, और अपॉन में हो जाएगा b into b into b, correct है। ठीक, तो इसको हम लिख सकते हैं a cube upon b cube. ठीक, तो याद रखना है कि अगर किसी भी रेशनल numbers का अगर Cube किया है वन अपॉन में या किसी ए अपॉन बी की फॉर्म का है तो ये हो जाएगा a cube upon b cube, याद रहेगा। ठीक, नोट कर, जैसा एग्जाम्पल भी देख ले इसमें कैसे करना है। एग्जाम्पल के लिए अगर देखें तो जैसे अपने पास से वन बाई टू का Cube करना है, ठीक है, इसका Cube वैसे तो ये मैं पहले करवा चुका हूँ एग्जाम्पल, फिर भी करवा रहा हूँ। वन बाई टू का Cube इक्वल्स टू हो जाएगा वन का Cube अपॉन टू का Cube, करेक्ट है। ए का Cube अपॉन बी का Cube, ए का वन का Cube वन ही होता है, याद रखना, one into one into three times multiply करेंगे तो वन ही आएगा। बी का Cube हो जाएगा एट, तो कितना आ जाएगा वन बाई एट। ये सवाल पहले कर चुके हैं। अच्छा, और एग्जाम्पल देखते हैं फिर, और क्या एग्जाम्पल देखें, बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे three by four, three by four एक रेशनल नंबर है, इसका Cube कैलकुलेट करना है। ठीक है, इसका Cube हो जाएगा थ्री बाई फोर का Cube इक्वल टू हो जाएगा, इसी नंबर को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करना है, यानी कि थ्री का Cube अपॉन फोर का Cube, थ्री का Cube हो जाएगा, थ्री को थ्री से थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी सेवन एंड फोर का Cube करेंगे तो सिक्सटी फोर। ठीक, तो अगर किसी रेशनल नंबर के Cube की अगर बात करें ए अपॉन बी की, तो a cube upon b cube हो जाएगा। ठीक है, नोट करेंगे।
ओके, नेक्स्ट प्रॉपर्टी लिखेंगे, प्रॉपर्टी नंबर सिक्स। ठीक, प्रॉपर्टी नंबर सिक्स लिखेंगे sum of first n natural numbers, sum of the first n cube of natural number, cube of natural number. ठीक, जैसे नेचुरल नंबर की बात करें, जैसे वन का cube प्लस टू का cube प्लस थ्री का cube प्लस फोर का cube से dash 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 n cube तक, तो ये हो जाएगा। जो numbers हैं सबको ऐड कर दो, one plus two plus three से प्लस एन तक का cube लगा दो। ठीक, याद रहेगा। अगर किसी नंबर का cube कैलकुलेट करना है फर्स्ट एंड नेचुरल नंबर का, वन का cube, टू का cube, थ्री का cube, एन डैश तक, तो ये हो जाएगा one plus two plus three से लेकर एन तक का cube. फॉर एग्जाम्पल के लिए देखें, अगर अपने पास एग्जामिनर में एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है कि वन का cube कैलकुलेट करो, टू का cube कैलकुलेट करो, थ्री का cube कैलकुलेट करो, से जाकर सिक्स के cube तक अपने को कैलकुलेट करना है। यहाँ पे फोर का cube भी आया होगा एंड फाइव का cube भी है। ठीक, तो हम क्या करेंगे, तो हम डायरेक्ट इन नंबर को ऐड कर देंगे, one plus two plus three plus four plus five plus six का होल cube, एंटायर का cube, सबको ऐड कर देंगे तो देखिए three and three six ten twenty one. ठीक, कितना हो गया, three and three six ten twenty one, तो ये होगा ट्वेंटी वन का cube. ठीक, इजी है। अच्छा, अगर आप चाहो तो एक फॉर्मूला भी याद रख सकते हो, या तो ऐसे नंबर ऐड कर दो और उसका cube कर दो, या फॉर्मूला याद रख सकते हो। फॉर्मूला क्या है, यहाँ तक ये नोट करना, फॉर्मूला लिखना, the sum of the first n cubes of natural number जो होगा वो हो जाएगा n n plus one by two का cube, n n plus one by n n plus one by two का cube. ठीक है, जहाँ एन है numbers है, कितने नेचुरल्स है, numbers ऑफ नेचुरल नंबर, कितने numbers तक हम जा रहे हैं, जैसे यहाँ एन तक गए एन, ठीक, यहाँ सिक्स तक गए तो यहाँ सिक्स। अब इसी को वापस करके देखते उस फॉर्मूले के हिसाब से पुट करें। ठीक, तो उस फॉर्मूले में यहाँ पे एन की वैल्यू ऊपर कर दें, ऊपर लिख रहा हूँ, ठीक है, ऊपर लिख रहा हूँ इसका, तो एन की जगह कितना आ जाएगा six, n n plus one by two का cube है, तो एन की जगह है सिक्स, तो ये होगा six, six plus one seven, बाई टू का Cube, ठीक, कितने times, three times, three into seven twenty one, तो ये होगा ट्वेंटी वन का Cube, करेक्ट। चाहे ऐसे कर सकते हो चाहे ऐसे, जो तुम्हें अच्छा लगे उस तरीके से कर सकते हो, ठीक है, नोट करें। तो अभी तक हमने इस लेक्चर में पढ़ा Cube क्या होता है, ठीक, Cube कैसे कैलकुलेट करते हैं, कुछ एग्जाम्पल लिए थे, एग्जाम्पल की हेल्प से हमने समझा कि Cube कैसे कैलकुलेट करते हैं। उसी नंबर को खुद थ्री टाइम्स खुद से अगर मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो वो Cube है। perfect cube क्या होता है, अगर थ्री थ्री के कोई सेट बन रहे हैं थ्री numbers के, जैसे two two two, three three three, four four, ठीक, तो अगर एक थ्री थ्री नंबर थ्री के अगर सेट बन रहे हैं numbers के तो हम बोलेंगे perfect cube है, वरना नहीं है। ये हमने देखा, कुछ प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कशन किया, ठीक, ओके। प्रॉपर्टी अभी सिक्स प्रॉपर्टी तक हमने डिस्कशन किया, ठीक। इसके अलावा इसके बाद में है जो मतलब इसके कुछ Cube Roots की बात करेंगे, जो कि हम अगले लेक्चर में बात करेंगे। Cube Roots का भी हल्का सा मैंने आइडिया तो दे ही दिया है स्टार्टिंग में कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक, ओके। इसके बाद में हम अगले लेक्चर में करेंगे। Thank you.